Hello friends and medicine industrial pharmacy one B P five zero two T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में अपने और एक कॉस्मेटिक प्रिपरेशन Shampoos के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग शैम्पू की डेफिनेशन के बारे में बात करेंगे, Ideal Properties of Shampoos के बारे में बात करेंगे, शैम्पू के फॉर्मुलेशन के बारे में बात करेंगे कि इसमें हम लोग कौन कौन सी चीज़ों को ऐड करते हैं, शैम्पू के क्लासिफिकेशन को समझेंगे और इसको हम लोग किस तरह से प्रिपेयर करते हैं, इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग जो हमारे Shampoos हैं उनके बारे में बात करते हैं तो अक्सर हम लोग अपने बालों को क्लीन करने के लिए, ट्रीट करने के लिए या नरिश करने के लिए हम लोग Shampoos को अपने जो डेली लाइफ है उसमें यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग Shampoos की डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे क्या है, Shampoos are the viscous cosmetic preparation with the synthetic detergent used for washing the hairs. तो जो हमारे Shampoos हैं ये हमारे विस्कस कॉस्मेटिक प्रिपरेशंस हैं, जिनमें ये हमारे गाढ़े कॉस्मेटिक प्रिपरेशन है जिसमें हम लोग जो हमारे सिंथेटिक यहाँ पे डिटर्जेंट्स होते हैं उनको यूज़ करते हैं और इससे हम लोग अपने बालों को वॉश करने का बेसिकली काम करते हैं, बालों को धुलने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग जो Shampoos हैं उनको देखें तो ये जो हमारे हेयर के कॉस्मेटिक्स हैं उसमें एक काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारा जो है वो यहाँ पे Shampoos हैं। अधिकतर जो हमारे मेंस हैं और वुमेंस हैं दोनों इसको यहाँ पे यूज़ करती हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो Shampoos हैं उनके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हम लोग यहाँ पे डिटर्जेंट यूज़ करते हैं या जो और रॉ मटेरियल्स यूज़ करते हैं तो यहाँ पे हम लोग इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, उसको इस तरह से सेलेक्ट करने का काम करते हैं अपने शैम्पू की प्रिपरेशन में कि वो हमारे स्कैल्प और हमारी आई में के साथ में नॉन टॉक्सिक हो, वहाँ पे किसी भी प्रकार का टॉक्सिक इफेक्ट हमारे स्कैल्प या आई के साथ में उन जो इंग्रेडिएंट है उनका नहीं होना चाहिए। अब हम लोग अगर देखें तो जो हमारे यहाँ पे Shampoos हैं उनको हम लोग यहाँ पे क्लीनिंग के लिए तो यूज़ करते ही हैं, बट इसको हम लोग अलग अलग जो हमारे यहाँ पे मेडिकल पर्पसेज हैं उनके लिए भी जो है उपयोग करते हैं। हमारा जो होता है हेयर फॉल उसको भी जो है प्रिवेंट करने के लिए हम लोग कुछ Shampoos को यूज़ करते हैं। अगर हमारे बालों में डैंड्रफ हो गया है या जुएं वगैरह हो गए हैं तो उस कंडीशन में भी हम लोग जो हमारे होते हैं मेडिकेटेड Shampoos उनको हम लोग उपयोग करते हैं। और अगर हमारे बालों में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो गई है तो उस कंडीशन में अलग अलग प्रकार के जो हमारे होते हैं यहाँ पे मेडिकल शैम्पू हैं वो भी हम लोग यहाँ पे बेसिकली यूज़ करते हैं। अब हम लोग जो हमारे Shampoos हैं उनकी क्या Ideal Properties होती हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारे शैम्पू है उसकी जो हमारी सबसे पहली Ideal प्रॉपर्टी ये होनी चाहिए कि उससे हमें सफिशिएंट लेदर प्रोड्यूस होते हुए देखने को मिलना चाहिए जब हम लोग उसको अप्लाई करें। तो जब हम लोग जो Shampoos हैं उसको अप्लाई करें तो क्या हो, हमें वहाँ पे अच्छा खासा जो फोम है, झाग है, बेसिकली अपने Shampoos से बनते हुए देखने को मिलना चाहिए। अगर उससे सफिशिएंट जो लेदर है, झाग है, अगर नहीं बनेगा तो जो कस्टमर है वो ये सोच सकता है कि जो शैम्पू है वो अच्छा नहीं है। उसके बाद में अगली प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो ये जो हमारा स्कैल्प है वहाँ पे जो हमारी वो डिब्रीज वगैरह हो जाती है उसके अंदर अगर जो सॉइल्स है वो अगर इकट्ठा हो गया है, जो हमारा वो सीबम है वो वहाँ पे डिपॉजिट हो गया है अगर, या वहाँ पे कोई जो हमारी वो डेड सेल्स वगैरह हैं अगर वो है, या साल्ट वगैरह हमारे बालों में है तो उसको रिमूव करने में हमारा Shampoos प्रॉपरली एबल होना चाहिए, उसके अंदर इनको रिमूव करने की क्षमता होनी चाहिए। उसके बाद में अगर अगली प्रॉपर्टी को हम लोग देखें तो इसकी जो स्प्रेडिंग प्रॉपर्टी है शैम्पू की वो हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलनी चाहिए। जैसे ही हम अपने Shampoos को अपने हेयर पे अप्लाई करें वो हमारे जो बाल हैं उनमें प्रॉपरली हमें स्प्रेड होते हुए, स्कैल्प पे प्रॉपरली स्प्रेड होते हुए हमें देखने को मिलना चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग जो Shampoos हैं जब उनको वॉश करें तो उस कंडीशन में वो आसानी से हमारे बालों से रिमूव भी हो जाने चाहिए। ये भी प्रॉपर्टी हमारे शैम्पू के साथ में होनी चाहिए, मीन्स वहाँ पे उसको जो यूज़ कर रहा है उसको आसानी से रिमूव भी कर सके। उसके बाद में अगर हम लोग इसकी जो अगली प्रॉपर्टी है उसके बारे में बात करते हैं तो जब भी हम लोग Shampoos को अपने हेयर में यूज़ करें तो वो हमारे हेयर्स को सॉफ्ट वहाँ पे कर देना चाहिए। जो हमारे हेयर हैं वो कम्प्लीटली ड्राई नहीं होने चाहिए और वो वहाँ पे ईजिली मैनेजेबल भी होने चाहिए। वो वहाँ पे हम आसानी से उसको एक जो हमारा प्रॉपर जो लुक है उसको कॉम को यूज़ करके आसानी से उसको हम लोग वहाँ पे अलग-अलग कर सके, उसको एक प्रॉपर शेप दे सके, ऐसा हमारे बाल वहाँ पे हो जाने चाहिए। उसके बाद में अगर जो अगली प्रॉपर्टी है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमारा जो शैम्पू है उसमें हमें एक अच्छी फ्रेगरेंस महक उसके अंदर होनी चाहिए, जिससे कि जब हमारा जो कस्टमर है उसको अप्लाई करे तो उस कंडीशन में उसको एक वहाँ पे अच्छी सी जो वहाँ सुगंध है वो हमारे शैम्पू से मिलनी चाहिए। और अगर हम लोग यहाँ पे जो अंतिम प्रॉपर्टी है उसको देखें तो जब भी हम लोग अपने Shampoos को अपने हेयर पे अप्लाई करें तो जो हमारा स्कैल्प है या जो हमारी आई है उनमें हमें किसी भी प्रकार का इरिटेशन या ईचिंग वगैरह अपने शैम्पू से होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होनी चाहिए। अब हम लोग यहाँ पे Shampoos का जो हमारा फॉर्मुलेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं कि हम लोग जब Shampoos को प्रिपेयर करते हैं तो कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स को यहाँ पे ऐड करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा इंग्रेडिएंट है वो हमारे सर्फेक्टेंट्स यहाँ पे होते हैं, जिनको हम लोग अपने Shampoos में यूज करते हैं। तो अगर हम लोग जो सर्फेक्टेंट है उसके रोल के बारे में बात करते हैं कि इसको हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, तो हमारे हेयर को क्लीन करने में भी हमें सर्फेक्टेंट हेल्प करता है और वहाँ पे फोम को प्रोड्यूस करने में भी हमारा सर्फेक्टेंट ही बेसिकली वहाँ पे हेल्प करता है। तो आसान तरीके से कहें तो जो हमारे सर्फेक्टेंट हैं वो हमारे बालों को क्लीन भी करते हैं और फोम का फॉर्मेशन भी हमें सर्फेक्टेंट से ही होते हुए देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग जो हमारे फोर टाइप के सर्फेक्टेंट्स हैं उनको हम लोग अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारा सबसे पहला है वो हमारे एनायनिक जो सर्फेक्टेंट्स हैं वो हैं। अगर हम लोग जो एनायनिक सर्फेक्टेंट हैं उनके बारे में बात करें तो इनमें जो फोमिंग प्रॉपर्टी है वो हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। इनसे हमें अच्छा फोम और लेदर बनते हुए अपने हेयर्स पे देखने को मिलता है। तो अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल्स लें तो जो हमारा एल्किल सल्फेट है वो हमारा इसका एग्जाम्पल है। हमारा जो होता है एल्किल पॉलीथिलीन ग्लाइकॉल है वो इसका एग्जाम्पल है। जो हमारा एल्किल यहाँ पे बेंजीन सल्फेट है वो इसका एग्जाम्पल है। और जो हमारा अल्फा जो ओलिफिन सल्फेट है ये हमारे जो होते हैं एनायनिक सर्फेक्टेंट उसके एग्जाम्पल्स यहाँ पे होते हैं। इनको हम लोग अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारे नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट है उनके बारे में बात करते हैं तो एज़ कंपेयर टू जो हमारे यहाँ पे एनायनिक सर्फेक्टेंट है इनमें हमें जो इनकी फोमिंग प्रॉपर्टी है वो कम देखने को मिलती है। इनको हम लोग एज ए हमारे जो होते हैं सेकेंडरी सर्फेक्टेंट उसकी तरह अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। तो अगर इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा होता है पॉली हमारा जो यहाँ पे एल्कॉक्सिलेटेड डेरिवेटिव्स हैं उनको हम लोग उपयोग करते हैं। हमारा जो यहाँ पे फैटी एसिड हमारे एल्कोलामाइड्स हैं उनको हम लोग उपयोग करते हैं, अमीन ऑक्साइड को यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा थर्ड क्लास है वो हमारे यहाँ पे कैटायनिक सर्फेक्टेंट होते हैं। तो अगर हम लोग जो कैटायनिक सर्फेक्टेंट है उनके बारे में बात करें तो इनमें भी हमें जो हमारी फोमिंग प्रॉपर्टी है वो काफ़ी अच्छी देखने को प्राप्त होती है, बट इनकी क्लीनिंग प्रॉपर्टी हमें थोड़ा कम अच्छी देखने को प्राप्त होती है। ये वहाँ पे पार्टली क्लीन करने का काम करते हैं। तो अगर इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा जो हमारे एल्किल अमीन्स वगैरह होते हैं, हमारे यहाँ पे जो होते हैं इथॉक्सिलेटेड अमीन्स वगैरह है, या जो हमारा होता है एल्किल हमारा यहाँ पे बीटेंस है उसको हम लोग बेसिकली कैटायनिक सर्फेक्टेंट की तरह अपने यहाँ पे Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा फोर्थ और यहाँ पे अंतिम टाइप है हमारे सर्फेक्टेंट का वो हमारे सिंपली एम्फोटेरिक सर्फेक्टेंट्स हैं। ये इनकी जो क्लीनिंग प्रॉपर्टी है वो हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। तो अगर इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा वो डाई एल्किल हमारा होता है एथिलीन डायमीन है उसको हम लोग यहाँ पे एज ए एम्फोटेरिक सर्फेक्टेंट अपने Shampoos में उपयोग करते हैं। यहाँ पे जो हमारा एन एल्किल अमीनो एसिड्स हैं उनको भी हम लोग एज ए यहाँ पे एम्फोटेरिक सर्फेक्टेंट अपने Shampoos में यूज करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है that is called the germicides. तो अगर हम लोग जो हमारे जर्मीसाइड्स हैं उनके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो स्कैल्प है उस पर उस उस पर किसी भी प्रकार का माइक्रोबियल ग्रोथ न हो वहाँ उसके लिए हम लोग जर्मीसाइड्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं। जो हमारा स्कैल्प है उसमें जो हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ है उसको प्रिवेंट करने के लिए बेसिकली हम लोग जर्मीसाइड्स को अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। इसमें हम जो हमारे यहाँ पे वो क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड्स होते हैं जिसमें हमारा जो होता है बेंजलकोनियम क्लोराइड है उसको यूज़ करते हैं, और जो हमारा सिट्रीमाइड है उसको हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो हमारे यहाँ पे फिनॉल के डेरिवेटिव्स हैं उनको भी हम लोग एज ए जर्मीसाइड अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है ये है हमारा एंटी डैंड्रफ एजेंट। तो अगर हमारा स्कैल्प पे डैंड्रफ वगैरह हो जाते हैं तो उस कंडीशन में हम लोग एंटी डैंड्रफ एजेंट्स को अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। अपना जो स्कैल्प है उसमें उस पर से डैंड्रफ्स को एलिमिनेट करने के लिए, रिमूव करने के लिए हम लोग एंटी डैंड्रफ एजेंट को यूज़ करते हैं। अगर इसके एग्जाम्पल्स को लें तो जो हमारा वो सिलेनियम सल्फाइड है उसको हम लोग as a anti dandruff agent use करते हैं और जो हमारा कैडमियम सल्फाइड है उसको भी हम लोग as a anti dandruff agents अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद जो अगला इंग्रेडिएंट है वो हमारे जो कंडीशनिंग एजेंट्स हैं वो बेसिकली यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे कंडीशनिंग एजेंट्स हैं उनको क्यों यूज़ करते हैं उसके बारे में बात करते हैं, तो ये हमारे हेयर्स को यहाँ पे वो सिल्की और वहाँ पे कह सकते हैं शाइनी और वहाँ पे वो लस्ट्रस और ईजिली मैनेजेबल बनाने के लिए हम लोग बेसिकली कंडीशनर्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं। हमारे जो वहाँ पे बाल हैं वो हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, वहाँ पे सिल्की हो जाए, उनमें से अच्छी सी वहाँ पे वो चमक आए, वो वहाँ पे अच्छे से जो है मैनेजेबल हों, आसानी से मैनेजेबल हों, उसके लिए हम लोग बेसिकली कंडीशनिंग एजेंट्स को अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो कंडीशनिंग एजेंट्स हैं उसके एग्जांपल्स के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा वो लेनोलिन ऑयल है उसको एज ए कंडीशनिंग एजेंट हम लोग अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। हर्बल एक्सट्रैक्ट वो हमारे जो होते हैं उनको भी एज ए कंडीशनिंग एजेंट हम लोग अपने शैम्पू में यूज़ करते हैं। जो हमारा एग है उसको भी यूज़ करते हैं और अमीनो एसिड्स वगैरह को भी हम लोग कंडीशनिंग एजेंट्स की तरह अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे इंग्रेडिएंट है that is called the कहलाता है पर्लसेंट एजेंट। तो अगर हम लोग जो हमारे पर्लसेंट जो एजेंट है उनके बारे में बात करते हैं तो इसको हम लोग अपनी प्रिपरेशन को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए, ओपेक बनाने के लिए बेसिकली हम लोग इसको यूज़ करते हैं। जो भी हमारा वहाँ पे शैम्पू है उसको एक स्मूथ जो टेक्सचर है वो देने के लिए या उसको वहाँ पे एक अच्छा लुक देने के लिए हम लोग बेसिकली इनको यूज़ करते हैं। तो इस ये हमारे Shampoos को ओपेक बनाने का काम करते हैं, जिसके कारण ओपेसिफाइंग एजेंट भी हम लोग इसको यहाँ पे कह सकते हैं। तो अगर इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो अगेन जो हमारा यहाँ पे होता है एल्क्लोरामाइड, उसको हम लोग यहाँ पे एज ए जो हमारे परसेंट एजेंट है उसकी तरह उपयोग करते हैं। जो हमारा यहाँ पे होता है वो कॉमरेंस हैं उनको भी हम लोग बेसिकली यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो ये इसके हमारे यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे होता है कॉमरेंस उसके हमारे एग्जाम्पल्स हैं जिनको हम लोग एज ए परसेंट एजेंट अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है ये है हमारा सीक्वेस्ट्रेंट। तो अगर हम लोग जो हमारे इस प्लेस पे होते हैं सीक्वेस्ट्रेंट या जो हमारे सीक्वेस्टरिंग एजेंट है उनके बारे में बात करते हैं तो जो भी हम लोग अपने Shampoos में अलग अलग प्रकार के सर्फेक्टेंट्स को यूज करते हैं तो अगर जो हमारा वाटर है जिससे हम लोग अपने बालों को वॉश करेंगे, अगर उसके अंदर कैल्शियम या जो हमारे मैग्नीशियम के जो मेटल आयन है अगर वो वहाँ पे होते हैं तो फिर वो हमारा जो सर्फेक्टेंट है उसके साथ में एक कॉम्प्लेक्स को फॉर्म इस प्लेस पे कर सकते हैं और हमारा जो सर्फेक्टेंट की एक्टिविटी है उसको सिंपली ये यहाँ पे डिस्टर्ब कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे जो हमारे होते हैं सिक्वेस्ट्रेंट या सिक्वेस्टरिंग एजेंट्स उसको यूज़ करते हैं। ये ये जो हमारा कॉम्प्लेक्सेशन है जिसमें हमारे जो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन है वो हमारे सर्फेक्टेंट के साथ में कॉम्प्लेक्स को फॉर्म करते हैं, उस प्रोसेस को सिंपली प्रिवेंट करने का काम करता है, जिससे कि हमारे जो सर्फेक्टेंट हैं उनकी एक्टिविटी वहाँ पे डिस्टर्ब न हो। तो अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल्स को लें तो जो हमारा ई है और सिट्रिक एसिड है, वो यहाँ पे यहाँ पे एज ए सिक्वेस्ट्रिंग एजेंट्स इनको यहाँ पे यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो अगला कंपोनेंट है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे थिकनिंग एजेंट्स यहाँ पे हैं। तो अगर हम लोग थिकनिंग एजेंट्स को देखें तो ये हमारी जो प्रिपरेशन है उसकी जो विस्कोसिटी है उसको विस्कस बनाने के लिए बेसिकली हम लोग थिकनिंग एजेंट्स को यूज़ करते हैं। अपना जो हमारा शैम्पू की प्रिपरेशन है उसको थोड़ा गाढ़ा बनाने के लिए हम लोग थिकनिंग एजेंट्स को यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारा होता है मेथिल सेलुलोज है उसको यूज़ करते हैं, जो एल्जिनेट है उसको यूज़ करते हैं, जो हमारा यहाँ पे पॉलीविनिल अल्कोहल है या पॉलीथिलीन ग्लाइकॉल है इसको हम लोग एज ए थिकनिंग एजेंट अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो अगला कंपोनेंट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है परफ्यूम्स। तो अगर हम लोग परफ्यूम्स के बारे में बात करते हैं तो अगर हमारा जो शैम्पू है उसमें से एक अच्छी अगर स्मेल आएगी तो कस्टमर उसको यूज़ करना प्रेफर करेगा। तो यहाँ पे जो हमारा फ्रेगरेंस है, महक है, उसको अच्छा करने के लिए एक अच्छा परफ्यूम हम लोग अपने Shampoos में उपयोग करते हैं। और ये जो हमारा यहाँ पे हम लोग परफ्यूम यूज करते हैं वो एक हमारा फिक्स पीरियड ऑफ टाइम तक एक प्रॉपर अच्छी स्मेल वहाँ पे दे, ऐसे परफ्यूम्स को हम लोग यहाँ पे प्रेफर करते हैं। तो अगर हम लोग इसके जो सोर्सेज हैं उसके बारे में बात करते हैं तो अधिकतर जो हमारे होते हैं नेचुरल सोर्सेज, वहाँ से हम लोग जो परफ्यूम्स है उसको लेते हैं। जो हमारे फ्लावर्स हैं, फ्रूट्स वगैरह हैं या जो हर्ब्स वगैरह हैं उनका परफ्यूम हम लोग बेसिकली अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो अगला इंग्रेडिएंट है वो है हमारे प्रिजर्वेटिव्स। तो जो हमारे Shampoos हैं वो लिक्विड प्रिपरेशंस होती हैं, तो इस कंडीशन में क्या है कि वहाँ पे माइक्रोबियल ग्रोथ होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, माइक्रोबियल ग्रोथ को प्रिवेंट करने के लिए हम लोग प्रिजर्वेटिव्स को यूज़ करते हैं। ये हमारा जो प्रिपरेशन है उसकी स्टेबिलिटी को मेंटेन करने का काम करते हैं, उसको ज़्यादा स्टेबल बनाने का काम करते हैं। तो अगर इसके एग्जाम्पल्स को लें तो जो हमारा यहाँ पे होता है पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड है उसको यूज़ करते हैं, या जो हमारा फेनिल मर्क्यूरिक नाइट्रेट है उसको हम लोग एज ए प्रिजर्वेटिव्स अपने Shampoos में यूज़ करते हैं। और इसमें जो हमारा आज का हमारा अंतिम इंग्रेडिएंट है वो है हमारा कलर्स। तो अगर हम लोग कलर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो फूड, ड्रग और कॉस्मेटिक हमारे अप्रूव्ड यहाँ पे डाइज होती हैं उनको ही बेसिकली हम लोग अपने प्रिपरेशन में अपने प्रिपरेशन को एक कलर देने के लिए यूज़ करते हैं। तो जो हम लोग अपने Shampoos में कलर को यूज़ करते हैं उसमें क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, अगर उसके बारे में बात करते हैं तो जो कलर्स है वो वाटर में सॉल्युबल होने चाहिए। ऐसे कलर्स को हम लोग यूज़ करते हैं जो वाटर में सॉल्युबल हो। और यहाँ पे हम लोग इस चीज़ का भी ध्यान रखते हैं कि जो भी हम लोग कलर अपने शैम्पू में यूज़ कर रहे हैं वो हमारा जो हेयर है और जो हमारा स्कैल्प है उसमें किसी भी प्रकार का उससे स्टेन या उससे जो कलर है वो हमारे स्कैल्प या हेयर में ट्रांसफ़र नहीं होना चाहिए। अब हम लोग जो हमारे Shampoos हैं उनके क्लासिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा शैम्पू है उसको हम लोग बेसिकली इन पांच क्लास में क्लासीफाई करने का काम करते हैं, जिसमें जो हमारा सबसे पहला है वो हमारा लिक्विड क्रीम Shampoos होते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी हमारे लिक्विड की तरह ही होती है, हल्का सा ये हमारा जो लिक्विड की कंसिस्टेंसी है उसमें ये Shampoos हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो दूसरा है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे क्रीम Shampoos यहाँ पे होते हैं। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो हमें क्रीम की कंसिस्टेंसी में ये शैम्पू देखने को मिलते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला है that is called the gel shampoos. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो हमें जेल की तरह देखने को मिलती है। उसके बाद में अगला है एरोसॉल Shampoos. तो इसमें हम लोग जो हमारे एरोसॉल के कंटेनर हैं उनमें प्रोपेलेंट वगैरह को यूज़ करके अपने Shampoos को पैक करते हैं, तो वो हमारे सिंपली एरोसॉल Shampoos होते हैं। जो हमारे इस प्लेस पे लिक्विड Shampoos हैं उनको ही हम लोग अपने यहाँ पे एरोसॉल में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे स्पेशल Shampoos हैं उनमें हम लोग जो हमारे होते हैं मेडिकेटेड Shampoos वो आते हैं, और जो हमारे कंडीशनिंग के लिए हम लोग जो Shampoos उपयोग करते हैं वो हमारे स्पेशल Shampoos के अंतर्गत आते हैं। तो ये हमारे पांच टाइप हैं हमारे Shampoos के। अब हम लोग जो Shampoos है उसका जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे वो देखें तो जो हमारा हम लोग यहाँ पे किन किन Shampoos के मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे, तो जो हमारा यहाँ पे लिक्विड शैम्पू है उसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे और क्रीम शैम्पू के मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। तो अगर हम लोग ये जो हमारा यहाँ पे वो जेल शैम्पू है उसके बारे में बात करते हैं, तो जब हम लोग जो लिक्विड शैम्पू है उसको प्रिपेयर कर लेते हैं तो जो हमारे अलग अलग प्रकार के जेलिंग एजेंट हैं जब उसमें ऐड कर देते हैं तो वो हमारा जो जेल शैम्पू है उसके फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। अगर जो हमारा लिक्विड शैम्पू है उसको हम लोग एक प्रॉपर जो प्रोपेलेंट है उसको यूज़ करके अगर उसको एरोसॉल के शैम्पू कंटेनर में पैक कर देते हैं तो वो सिंपली हमारा जो होता है एरोसॉल शैम्पू वो हो जाता है। और अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे लिक्विड क्रीम शैम्पू है या क्रीम शैम्पू है उसमें कोई भी हमारा जो होता है मेडिकेटेड सब्सटेंस है अगर उसको ऐड कर देते हैं तो वो सिंपली हमारा यहाँ पे जो मेडिकेटेड शैम्पू है उसमें कन, यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है। या जो हमारा वहाँ पे होते हैं हर्बल जो एक्सट्रैक्ट हैं उनको अगर उस प्लेस पे ऐड कर देते हैं, हमारा जो होता है कह सकते हैं लेनोलिन ऑयल है उसको वहाँ पे ऐड कर देते हैं, या जो हमारा एग वगैरह है उसको ऐड कर देते हैं, तो सिंपली वो हमारा कंडीशनिंग शैम्पू यहाँ पे हो जाता है। तो हम लोग आज यहाँ पे जो हमारा लिक्विड शैम्पू है उसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन और क्रीम शैम्पू के मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा लिक्विड शैम्पू है उसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो सबसे पहला स्टेप है जिसको हम लोग करते हैं कि हम लोग यहाँ पे जो वाटर है वो लेते हैं और उसमें जितने भी डिटर्जेंट हम लोग शैम्पू में यूज़ करने वाले हैं उनको हम लोग सिंपली डाल के उसका एक सोल्यूशन फॉर्म कर देते हैं। तो जब हमारा जो होते हैं डिटर्जेंट उनका सोल्यूशन बन जाता है तो फिर इस सोल्यूशन को हम लोग यहाँ पे दो पोर्शन में या कह सकते हैं दो इक्वल पोर्शन में हम लोग डिवाइड कर देते हैं। तो इसमें जो हमारा हम कह सकते हैं कि जो हमारा हाफ इसका यहाँ पे पोर्शन होता है या जो कह सकते हैं कि फर्स्ट हाफ जो हमारा इसका पोर्शन होता है उसमें हम लोग जो भी हम लोग यूज़ करते हैं वो सेकेंडरी हमारे वो सर्फेक्टेंट को उपयोग करते हैं, वो जिसमें हम लोग जो हमारा होता है यहाँ पे एल्कोलामाइड है, उसको हम लोग जो इसका फर्स्ट हमारा पोर्शन है उसके अंदर उसका टोटल अमाउंट हम लोग उसको वहाँ पे डिसॉल्व कर देते हैं। उसके बाद में अब हमारा जो यहाँ पे है दूसरा पोर्शन, अगर उसके बारे में बात करते हैं तो उसमें हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि जो भी हम लोग परफ्यूम्स अपने शैम्पू में यूज़ करने वाले हैं उसको फिर हम लोग जो उसका दूसरा हाफ है उसके अंदर सिंपली हम लोग ऐड करके डिसॉल्व कर देते हैं। अब हमारा यहाँ पे दो सोल्यूशन फॉर्म हो गए, एक हमारा जो परफ्यूम का सोल्यूशन है या कह सकते हैं कि जो हमारा है यहाँ पे परफ्यूम और हमारा वो डिटर्जेंट का सोल्यूशन है वो फॉर्म हो गया, और जो हमारा दूसरा है वो हमारा जो होता है एल्कोलामाइड सोल्यूशन वो हमें यहाँ पे फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त हो जाता है। यहाँ पे अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो एक हमारा यहाँ पे जो है कह सकते हैं ये, या इसको एक नाम दे देते हैं कि ये हमारा एक पोर्शन हो गया ए और ये हमारा एक पोर्शन हो गया बी। अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करेंगे, ये जो हमारा जो दोनों पोर्शन है ए और बी, उनको फिर हम लोग आपस में एक दूसरे में ऐड करके मिक्स यहाँ पे कर देंगे। तो अब हमारा इस प्लेस पे क्या हुआ कि हमें एक हमारा जो जो शैम्पू था वो हमें एक फॉर्म में कन्वर्ट होते हुए एक पोर्शन में मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि जो भी हमारे यहाँ पे कलर्स हमें यूज़ करने हैं या जो हमारे प्रिजर्वेटिव्स हमें यूज़ करने हैं उसको हम लोग जो वाटर है उसका वहाँ पे थोड़ी सी क्वांटिटी लेंगे, एक वहाँ पे सफिशियंट वॉल्यूम में लेंगे और उसके अंदर उसको हम लोग सेपरेटली कलर्स को और प्रिजर्वेटिव्स को डिजॉल्व कर लेंगे और फिर उसके बाद में हम लोग इसको जो हमारा यहाँ पे ए और जो बी का मिक्सचर है उसको हम लोग अब या, या जो हमारा यहाँ पे है मेन सोल्यूशन उसके अंदर सिंपली ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे इस चीज़ का हम लोग ध्यान रखते हैं कि जो कलर है और जो प्रिजर्वेटिव है उसको सबसे पहले थोड़ा अमाउंट पानी में डिसॉल्व कर लेते हैं और उसके बाद में हम लोग उसको मेन सोल्यूशन में ऐड करने का काम करते हैं। अब हमारा जब इसको हम लोग मेन सोल्यूशन में ऐड कर देते हैं, अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करेंगे कि जिस इसमें हमारा जो यहाँ पे इंटायर सोल्यूशन फॉर्म हुआ है उसको फिर हम लोग उसकी यहाँ पे जेंटल स्टेयरिंग करने का काम करते हैं, जिससे कि हमारे सारे कंपोनेंट प्रॉपरली अच्छे से वहाँ पे मिक्स हो जाए। तो जब हम लोग इसकी जो हमारी इस प्लेस पे हम लोग यहाँ पे जेंटल स्टरिंग इसलिए यहाँ पे करते हैं क्योंकि जो हम लोग डिटर्जेंट वगैरह यूज़ करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा कि अगर हम लोग उसको वहाँ पे तेज़ी से स्टेयरिंग करेंगे तो फिर उसका फोम हमें फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो फोम का फॉर्मेशन ना हो उसके लिए हम लोग सिंपली वहाँ पे जेंटल स्टेयरिंग करने का काम करते हैं। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे जो हमारा क्लियर स्टेराइल वाटर होता है उसको उपयोग करते हैं और उससे अपना जो भी हमारा प्रिपरेशन है उसका फाइनल वॉल्यूम हम लोग यहाँ पे सिंपली मेडअप जो कर देते हैं। अब हमारा जो यहाँ पे लिक्विड शैम्पू है उसका फॉर्मेशन हमारा कंप्लीट हो गया। यहाँ पे जो हमारी प्रिपरेशन हमें मिली वो हमारा एक क्लियर लिक्विड शैम्पू हो गया।
अब हम लोग यहाँ पे जो हमारे क्रीम Shampoos हैं उनके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग क्रीम Shampoos के बारे में बात करते हैं तो अगर जो हमारा क्रीम शैम्पू है उसमें हमारा जो ग्लाइकॉल स्टेरेट है उसको अगर हम लोग उपयोग करते हैं तो फिर जो हमारा लिक्विड शैम्पू का हमारा मेथड ऑफ प्रिपरेशन जिसके बारे में हम लोगों ने पहले बात किया उसी सेम स्टेप्स को हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। और हमारा जो यहाँ पे वो होता है ग्लाइकॉल स्टेरेट, उसके कारण हमें एक क्रीम का फॉर्मेशन वहाँ पे सिंपली होते हुए देखने को मिल जाता है। बट अगर हम लोग अपने क्रीम शैम्पू में वैक्स वगैरह को यूज़ करते हैं तो उस कंडीशन में हम लोग फिर एक अलग मेथड ऑफ प्रिपरेशन को यूज़ करते हैं। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जब हम लोग जो हमारा वो डिटर्जेंट का यहाँ पे सोल्यूशन फॉर्म होता है और जो हमारा वाटर है उसको हम लोग यहाँ पे 80 डिग्री सेंटीग्रेड पे सबसे पहले हीट कर लेते हैं। अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करेंगे कि जो हमारे वैक्स है उसको फिर हम लोग सेम टेम्परेचर 80 डिग्री सेंटीग्रेड पे उसको भी हम लोग हीट करेंगे, जिससे कि हमारा जो वैक्स है वो वहाँ पे हमें मेल्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। तो अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करेंगे कि ये जो हमारे दोनों सोल्यूशन हैं उनको हम लोग यहाँ पे 80 डिग्री सेंटीग्रेड पे मेंटेन करेंगे और उसके बाद में उसको हम लोग उसी टेम्परेचर पे प्रॉपरली एक दूसरे में मिक्स्ड करने का काम करेंगे। और यहाँ पे अगेन हम लोग जो हमारा जेंटल स्टेयरिंग है उसको हम लोग करते हैं, जिससे कि उसकी वहाँ पे यूनिफॉर्म मिक्सिंग हमें होते हुए देखने को मिल जाए। तो जब इसका जो हमारा मिक्सिंग है वो प्रॉपरली कंप्लीट हो जाता है तब फिर हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि फिर उसको हम लोग यहाँ पे 40 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड पे कूल कर देते हैं। तो जब इसका जो टेम्परेचर है वो हमारा यहाँ पे हो जाता है 40 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड पे आ जाता है तो जो हमारे अदर इंग्रेडिएंट्स हैं उनको फिर हम लोग ऐड करने का काम करते हैं। जो हमारे कलर्स हैं, हमारा जो परफ्यूम है या हमारे प्रिजर्वेटिव्स वगैरह है उनको फिर हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं और स्टेयरिंग की प्रोसेस हम लोग करते हैं, जिससे कि प्रॉपरली हमारे ये कंपोनेंट भी हमारे जो क्रीम है उसमें प्रॉपरली मिक्स हो जाए। अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि ये जब हल्का सा गर्म ही रहता है, आज यहाँ पे कीड़े बहुत आ रहे हैं, तो अगर यहाँ पे ये हल्का सा जब गर्म ही रहता है उसी टाइम पे हम लोग इसका जो हमारा सूटेबल कंटेनर है उसमें ट्रांसफ़र करके पैक करने का काम करते हैं, उसमें उसको ट्रांसफ़र कर देते हैं और उसी हल्का सा जो वो हमारा गर्म है उसी टाइम पे हम लोग उसको अपने कंटेनर में पैक कर देते हैं, तो जिससे कि वो वहाँ पे प्रॉपरली अच्छे से पैक्ड हो जाए। इस तरीके से हमारा जो क्रीम शैम्पू है वो भी हमें प्रिपेयर होते हुए देखने को मिल जाता है। तो I think so जो हमारा शैम्पू है उसका इंट्रोडक्शन, उसका Ideal Properties, उसका फॉर्मुलेशन और मेथड ऑफ प्रिपरेशन आप लोगों को प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.